यहाँ लेपर्ड भी आता है, यहाँ टाइगर भी आता है और यहाँ पर हाथी भी आता है। इसी पानी को पीने जंगली जानवर भी आते हैं। ये घास है, अक्सर इनमें जानवर छिपकर, खासकर कि गुलदार और टाइगर छिपकर शिकार करते हैं। शायद आगे रास्ता बंद है फोर व्हीलर्स के लिए। कहते हैं कि माता के इस मंदिर में गुलदार और बाघ तक आते हैं ऊपर तक। आज मैं आप लोगों को लाया हूं धर्मनगरी हरिद्वार में राजाजी टाइगर रिजर्व के घने जंगलों के अंदर। लेकिन यहां मैं आपको जंगली जानवर नहीं दिखाऊंगा, बल्कि माता के एक सिद्धपीठ के दर्शन कराऊंगा जो राजाजी टाइगर रिजर्व के घने जंगलों के अंदर है। दरअसल इस सिद्धपीठ का नाम है मां Sureshwari Devi Mandir और यहाँ माता भगवती साक्षात रूप में रहती हैं और यहाँ जो भी श्रद्धालु आते हैं उनकी हर मनोकामना पूरी होती है। और इसी स्थान पर इंद्रदेव ने माता भगवती की तपस्या भी की थी। तो चलिए चलते हैं हरिद्वार की राजाजी टाइगर रिजर्व के अंदर स्थित मां भगवती के सिद्धपीठ के दर्शन के लिए और मजा लेते हैं जंगल के रोमांच का भी। राजाजी टाइगर रिजर्व में एंट्री करने से पहले टू व्हीलर और फोर व्हीलर का एंट्री शुल्क जमा कराना होगा। प्रवेश शुल्क टू व्हीलर्स के लिए पंद्रह रुपये और फोर व्हीलर्स के लिए तीस रुपये है। यहाँ सफाई का विशेष ध्यान रखना है और पॉलीथीन और प्लास्टिक को खुले में नहीं फेंकना है। जब आप एंट्री करेंगे तो ये राइट वाला रास्ता वन विभाग के गेस्ट हाउस जाता है और जबकि ये सीधा रास्ता जाता है मंदिर की तरफ। आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये सुंदर नज़ारा, ये राजाजी टाइगर रिजर्व का नज़ारा है और ये जो सड़क है यही जाती है माँ Sureshwari Devi Mandir की तरफ। और आपको प्रकृति के इसी सुंदर नज़ारे के बीच में से होते हुए आप पहुंचते हैं माँ सुरेश्वरी देवी के मंदिर। यहाँ विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है क्योंकि यहाँ लेपर्ड भी आता है, यहाँ टाइगर भी आता है और यहाँ पर हाथी भी आता है। वैसे तो खतरे वाली कोई बात नहीं है, लेकिन जंगल के अपने नियम होते हैं और उन नियमों का पालन करना बहुत ज़रूरी होता है। और ये सुंदर नज़ारा प्रकृति का आपको मोहित करेगा और अपनी तरफ आकर्षित करेगा और जंगल का एक रोमांच देगा। ये बरसाती नदी है, अमूमन इसमें पानी नहीं रहता है, लेकिन अक्सर बरसात में ये उफान पर भी होती है। इसी पानी को पीने जंगली जानवर भी आते हैं, इसलिए मैन और वाइल्ड कन्फ्लिक्ट के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए एहतियात बरतना बेहद ज़रूरी है क्योंकि यहाँ आप जंगल में हैं।
आप देखिए मेरे पीछे यहाँ पर भी एक वाटर क्रॉसिंग है छोटी सी, क्योंकि ये बरसाती नदियाँ हैं। एक नदी पहले पड़ी थी और एक नदी यहाँ पर है। लेकिन इसमें आप जब क्रॉस करेंगे तो विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि पानी के कारण इसमें काई जमी रहती है और बहुत टू व्हीलर्स यहाँ पर फिसलते हैं। बारिश के समय यहाँ पर रास्ता ख़राब हो जाता है और ये मौसम भी इस समय मानसून का ही चल रहा है। तो देखिए कैसे जब इधर कीचड़ हो गया, गाड़ी जाने का रास्ता नहीं बचा, तो यहाँ पे घास फूस काट कर रास्ता बनाया। यहाँ आप जंगल में देखेंगे कि इतनी बड़ी बड़ी ये घास है, अक्सर इनमें जानवर छिपकर, खासकर कि गुलदार और टाइगर छिपकर शिकार करते हैं। अगर आप माँ सुरेश्वरी देवी के मंदिर आना चाहते हैं तो ये हरिद्वार रेलवे स्टेशन से लगभग आठ किलोमीटर की दूरी पर है। अगर मैं आपको पूरा एड्रेस बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन आप यहाँ पर ऑटो से, टू व्हीलर से, फोर व्हीलर से, ई रिक्शा से, हर तरीके से आ सकते हैं। आप इस समय देख सकते हैं यहाँ पर ये बरसात का समय चल रहा है और रास्ता शायद ये खराब है, क्योंकि यहाँ रेत जमी दिख रही है और ये पानी भी। ये रेत सारा जब नदी उफान पर होगी शायद तब यहाँ आकर जमा हो गया होगा। इसलिए उम्मीद ऐसा लग रहा है कि आगे शायद रास्ता बंद होगा, क्योंकि ये गाड़ियाँ भी दिख रही है यहाँ पार्क हुई हुई। तो उम्मीद ऐसी है कि शायद आगे रास्ता बंद है फोर व्हीलर्स के लिए। अब यहाँ देखिए आप कितना ख़राब ये रास्ता है। वैसे तो अमूमन ये इतना ख़राब नहीं रहता है, लेकिन ये मानसून का सीज़न है और बारिश की वजह से ये रास्ता इतना ख़राब हो चुका है। इसलिए आप जब भी बाइक से यहाँ आए तो आप सोच समझ कर आए, थोड़ा एहतियात बरत कर आए। वही हुआ जैसा कि हमें लग रहा था, रास्ता खराब है। मानसून के कारण यहाँ शायद बहुत ज़्यादा पानी आया होगा, जिससे मिट्टी का ये कटाव हो चुका है और फोर व्हीलर्स के लिए जाने का रास्ता नहीं बचा। टू व्हीलर और पैदल वालों के लिए रास्ता यहाँ बनाया गया है रेत के बजरी के इन कट्टों को रखकर। आप देख सकते हैं कितने सारे ये कट्टे रखे हैं रेत और बजरी के, ताकि टू व्हीलर से और पैदल लोग आसानी से मंदिर में जाकर माता के दर्शन कर सकें। आप आगे परिवार भी देख रहे होंगे एक, और देखिए कैसे ये बाइक वाले यहाँ पर आ रहे हैं और ऐसे ये पूरा रास्ता फिलहाल बंद हो गया है और गाड़ी वालों को आगे ही गाड़ी खड़ी करनी पड़ रही है। आप देख सकते हैं जो लोग फोर फोर व्हीलर से आ रहे हैं वो फोर व्हीलर को पीछे ही खड़े करके यहाँ से थोड़ा सा यानी 500 मीटर बचा है वो सफ़र पैदल तय कर रहे हैं। और इस पैदल सफ़र में भी ये लोग जंगल के रोमांच का आनंद ले रहे हैं, प्रकृति के सौंदर्य का लुत्फ उठा रहे हैं।
जितने भी लोग यहाँ पर इस समय फोर व्हीलर से आ रहे हैं वो अपनी गाड़ियों को यहीं पर पार्क कर रहे हैं, क्योंकि आगे इनकी ये गाड़ियाँ जा नहीं सकती। हम पहुँच गए हैं राजाजी टाइगर रिजर्व के अंदर माँ सुरेश्वरी देवी सिद्धपीठ में, और आप देख सकते हैं मेरे पीछे ही माता का ये सिद्धपीठ है। तो चलिए आपको मैं दर्शन कराता हूँ माता के पवित्र सिद्धपीठ के। यहाँ पर भी रास्ता खराब नज़र आ रहा है क्योंकि इतना ज़्यादा रेत यहाँ जमा हुआ है और ये बगल से ही मंदिर के जो बरसाती नदी निकलती है उसमें भी पानी नज़र आ रहा है। इसलिए लोगों को अपने टू व्हीलर्स मंदिर से पहले ही खड़े करने पड़े हैं। आप खासकर ध्यान रखिएगा, जब ऐसे समय में पानी में आप चलते हैं और सीसी रोड होती है तो काई जमी होती है, फिसलने का डर रहता है, तो थोड़ा समझकर एहतियात बरत कर चलें। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी कितनी रेत जमा है। कई बार यहाँ पर ये नदी उफान पर होती है। पिछले साल तो यहाँ पर एक गाड़ी फंस गई थी जिसे जेसीबी से निकाला गया था। आप यहाँ एंट्री करेंगे तो बगल से यहाँ से एक रास्ता है मंदिर में जाने का, क्योंकि कीचड़ होने की वजह से मुख्य गेट को बंद रखा गया है। और जब रास्ता साफ होता है, गाड़ियों के आने के लिए सही होता है, तो मंदिर के इस विशाल परिसर में गाड़ियों को पार्क किया जाता है और इसी पार्किंग का शुल्क एंट्री फीस के साथ भी जमा हो स-, होता है। और आप देख सकते हैं कितना बड़ा ये परिसर है जहां आराम से सैकड़ों गाड़ियों को पार्क किया जा सकता है। और यहां पर हम मंदिर के बिल्कुल समीप पहुंच चुके हैं और ये है सामने मंदिर का मुख्य प्रवेश द्वार। ये सिद्धपीठ माता दुर्गा और माता भगवती को समर्पित है। लोक कथाओं के अनुसार राजा रजी के पुत्र से देवराज इंद्र पराजित हो गए थे और उन्हें देवलोक से निष्कासित भी कर दिया गया था। वे राजा रजी के पुत्र से भयभीत होकर इधर-उधर भटक रहे थे, छिप रहे थे। तभी देवगुरु बृहस्पति ने उन्हें सुझाव दिया कि आप भगवान विष्णु की स्तुति करें। देवराज इंद्र ने भगवान विष्णु की स्तुति की। भगवान विष्णु ने प्रसन्न होकर देवराज इंद्र को दर्शन दिए। लेकिन भगवान विष्णु ने कहा कि आप माता भगवती की शरण में जाएं और उनकी आराधना करें। इसी स्थान पर भगवान विष्णु की सलाह पर देवराज इंद्र माता भगवती की शरण में आए और उनकी आराधना की। देवराज इंद्र की तपस्या से प्रसन्न होकर माता भगवती ने देवराज इंद्र को इसी स्थान पर दर्शन दिए थे जहां आज माता सुरेश्वरी देवी का यह सिद्ध पीठ है।
जैसे ही आप सीढ़ियों से ऊपर चढ़ते हैं तो सबसे पहले सामने सुरेश्वर महादेव के दर्शन होते हैं। सुरेश्वर महादेव के दर्शन करने के बाद सभी श्रद्धालु जाते हैं माता सुरेश्वरी देवी के दर्शन करने, जो मंदिर बिल्कुल सुरेश्वर महादेव के सामने है। और आप देख सकते हैं ये है माता सुरेश्वरी देवी का सिद्ध पीठ, जो बिल्कुल सुरेश्वर महादेव के सामने है। यहां आप वीडियो के माध्यम से वर्चुअली दर्शन कीजिए, आशीर्वाद प्राप्त कीजिए मां सुरेश्वरी देवी का। ऐसा कहा जाता है कि इस स्थान पर हर प्रकार की मनोकामना पूरी होती है, चाहे आपकी कैसी भी मनोकामना हो, संतान नहीं हो रही हो तो भी संतान प्राप्ति का वरदान यहाँ पर माता देती हैं। और ये देखिए आप, ये विशाल मंदिर परिसर है। नवरात्रों के दौरान यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। हालांकि अभी खाली दिख रहा है क्योंकि कोरोना काल चल रहा है और बहुत कम श्रद्धालु यहाँ हैं, लेकिन ये बड़ा विशाल परिसर है। यहाँ यज्ञ अक्सर आयोजित किए जाते हैं। इतनी भीड़ रहती है तो कई बार लंबी लंबी यहाँ पर लाइन लगाकर माता के दर्शन करने के लिए श्रद्धालुओं को इंतज़ार करना पड़ता है। लेकिन ये सुंदर मंदिर और प्रकृति का ये अलौकिक नज़ारा आपको मंत्रमुग्ध करेगा, आपको अचंभित करेगा, देवतुल्यता के दर्शन कराएगा। कहते हैं कि माता के इस मंदिर में गुलदार और बाघ तक आते हैं ऊपर तक। कई लोगों ने खुद गुलदार को, बाघ को यहां आते हुए देखा है। मंदिर के आसपास तो आपको हिरन भी देखने को मिल जाएंगे और भी जंगली जानवर देखने को मिलेंगे, हाथी भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहां ऊपर चढ़ने के लिए सीढ़ियां हैं और हाथी विशालकाय शरीर होने के कारण इतने ऊपर तक नहीं आ पाता, लेकिन मंदिर में नीचे हाथी भी देखने को मिल जाता है। इसलिए शाम के समय तक यहां मंदिर को बंद कर दिया जाता है और पर्यटकों के आने पर रोक रहती है। इसलिए आप जब भी यहां आए तो कोशिश करें सुबह के वक्त और शाम को चार बजे से पहले आएं, क्योंकि घना जंगल है, टाइगर रिजर्व का ये पूरा क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पर जंगली जानवरों की वजह से खतरा बना रहता है। मां Sureshwari Devi Mandir और सुरेश्वर महादेव के अलावा प्रकृति की इस अलौकिक छटा के बीच मां काली का भी मंदिर है और मां काली के मंदिर के लिए ऊपर की तरफ रास्ता जाता है।
और वहां से ये सुंदर नज़ारा दिखता है। अब तो खैर माता काली के मंदिर तक आने के लिए सीढ़ियां बन गई है, पूरा अच्छा रास्ता बन गया है, लेकिन कई साल पहले यहाँ आपको पहाड़ी चढ़कर आनी पड़ती थी। और पहाड़ी कैसे चढ़ते थे, वो वैसी ही पहाड़ियाँ होती थी जैसे अमूमन उबड़ खाबड़ रास्ता होता है, चट्टानें होती है, पत्थर होते हैं, तो उस रास्ते को चढ़कर यहाँ तक आना पड़ता था। लेकिन अब यह रास्ता बिल्कुल अच्छा कर दिया गया है, जहाँ आने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और आप आएंगे तो यहाँ पर ठंडी ठंडी हवा आपको आनंद देगी और ये नज़ारा प्रकृति का आपके दिल को जीत लेगा, आपके मन को सुख की अनुभूति कराएगा और यहाँ से जाने का आपका बिल्कुल भी मन नहीं करेगा।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी क्यों और इस वीडियो से आपने हमारे तीर्थ और पौराणिक स्थलों के बारे में काफ़ी कुछ जाना होगा, ऐसा जो आपको पहले नहीं पता होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि लोग भी हमारी सनातन धर्म और संस्कृति से जुड़े पौराणिक तीर्थों, सिद्धपीठ और शक्तिपीठों के बारे में जान पाएँ, ताकि हम लोगों को बता सके कि हमारा सनातन धर्म संस्कृति परंपरा कितनी महान है और कितने पौराणिक और सिद्धपीठ हमारे यहाँ हैं, जहाँ आकर आप भगवान का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, अपनी मनोवांछित मनोकामनाओं को पूरा कर सकते हैं और देवतुल्यता के दर्शन कर सकते हैं। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगली वीडियो में हम आपसे मिलते हैं सनातन धर्म और संस्कृति से जुड़ी ऐसी ही एक अहम जानकारी के साथ। धन्यवाद।